हेलो गाइस वेलकम तू मैं अनदर वीडियो एंड इसे आप कहीं भी एड़ेस्ट कर सते हो और कुछ तो मशीन ऐसे होंगे जो ट्रेवलेबल होंगे मतलब एक जगे साप दूसरी जगह एजिली आप अपने बैग में भर के लिजा सकते हो गाइस इतने ज्यादा चोटे होंग सब्सक्राइब कर लिजेए लेटिस गैजट और बजट प्रोडेट के बारे में जानने के लिए और गाइस में सारे ही मशीन का एमेज़न लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा अगर आप चाहो तो डायरेक्ट पर्चेस कर सकते हो गई तो चलेगा स्टार्ट कर करते हैं आज का वीडियो और यह है आज का पहला प्रडेक्ट टीमर वाशिंग मशीन विद ड्रायर बास पर देखे गाइस यह एक 4.6 kg का मशीन है और मेरे आज के लिस्ट का सबसे बड़ा मशीन यही है देखे आप इसमें सिर्फ सिंगल टब है और गाइस हमारे घर पे य ज्यादा अट्रेक्टिव है इसके उपर एक एक हलक हलका ट्रांस्पेरेंट ब्लू कर अधकन दे रखा है जो काफी ज्यादा अट्रेक्टिव है और ज्यादा कुछ कॉंपलेक्स नहीं है इसे यूज करना सिर्फ दो ही बटन है उपर आप अपनी स्क्रीन की पर देख सकते इस वाशिंग मशीन का जो हाइट है वो है 66 सेंटीमीटर और लेंथ ब्रत है 40 42 सेंटीमीटर और आप देख सकते हो इसका इसमें जो रोटर है यह क्लॉकवाइस टू सेगंड तक घुमेगा उसके बाद एंटी क्लॉकवाइस और टू सेगंड तक घुमेगा जैसे कि नॉर् और अपने कपड़ों से आपको इस ट्रायर को भर देना है और रेगुलेटर के हेल्प से आप इसे ऑन कर दो यह एंटी क्लॉकवाइस की स्पीट से घूम कर कुछी सेगंड में आपके कपड़ों को आधा ड्राय कर चुका होगा गाईस एकदम नॉर्मल वाशिंग मशीन की एक और मशीन अवेलेबल है जो की ओनीडा का है और आपको पता ही है ओनीडा काफी पूराना ब्रैंड है और इस वाशिंग मशीन में और आपके स्क्रीन की पच्छो वाशिंग मशीन दिख रहा है इसमें भी सेम फीचर से सब कुछ सेम है रोटर सेम है डिजाइन सेम है बस से कपड़ों को धोएगा ड्रायर का काम नहीं कर पाएगा गाइस तो गाइस हमारा जो नेक्स्ट है डीमर ठीकेजी पोटेबल वाशिंग मशीन देखे गाइस यह भी एक बहुत ही चाहता कूल और अट्रैक्टिव वाशिंग मशीन में से एक है इसमें भी आपको सेम फीचर देखने को मिल जाएगा लेकिन इसका जो साइस है वह थोड़ा छोटा है कंपेड टू जो मैंने पहले जो प्रोडेक्ट दिखाय था उसके कंपेरी जन में और यह तिरी केची का है यह काफी ज्यादा छोटा है इसको आप कहीं भी एड़ेस कर सकते हो कार के डिक्की में भी वशिंग वाशिंग में से एक है क्यूं कि इसमें आपको सारे फिछर मिल जाते हैं, जो इक बड़े मॉन्स्टर वशिंग मोशिंग में होता है और यह seen भी बहुत कम लेता है और यह इसमें आपको कर वारन்टी मिलता है और वैस शारे ही कपड श्यादे size में इतना छोटा है और बाकी सारे कपड़े आप इसमें easily धो सकते हो guys और इसका भी function सेम है कि 2 second तक ये clockwise घुमेगा उसके 2 second के बाद ये फिर anti-clockwise घुमेगा और इसमें आपको dryer भी मिल जाता है जो कि anti-clockwise घुमेगा और अप्रॉक्स कुछी मिनिट में पास से 6 मिनिट में ये आपके सारे ही कपड़ों को सुखा देगा लेकिन इसका जो ड्रायर है वो काफी ज्यादा छोटा है जितना इसमें अज़ेस हो आपको सिर्फ उतना ही कपड़ा इसमें डालना है और और इसको स्पिन करना है बस गाइस काफी ज्यादा इजी फंक्शन है ज्यादा कॉम्प्लेक्स है नहीं इसको यूज करना हर कोई यूज कर सकता है और इस मशीन का फिनिशिंग देखे आप कितनी खूबसूरत तरीके से बनाया है यह पूरा ट्रांस्पिरेंट है और ब्लू क्लर का फिनिशिंग दिया इसमें बिना किसी प्लास्टिक कॉम्प्रमाइस के मतलब इसमें जो प्लास्टिक है वो काफी अच्छी कॉलिटी का प्लास्टिक इसमें यूज किया गया है और यह जो मशीन है इसका हाइट है 55 cm और इसका लेंद ब्रत है 40 cm और इस खुबसूरत मशीन का आज के दिन में एमेजान पर प्राइस है अप्रोक्स 3500 रुपीस और इसके अलावा इसके जैसा सेम दिखने वाला एक और मशीन है गाइस 2.5 kg का मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि आप वह वाला मतले वह बहुत ही ज्यादा चोटा हो जाएगा काफी ज्यादा प्राब्लम आएका आपको वह यूज करने में हाला कि प्राइस अल्मोस्ट से देमी है 100 पे का ऊपर नीचे है वस लेकिन गाइस यह वाला जो वाशिग मशीन है यह बैस्ट है अगर आप इसे पर्चेस करोगे तो फिर आप दिल से सैटिसफाइड रहोगे गाइस और वाइस हमारे अगले नंबर पर आता है पोटेबल प्लास्टिक वाशिग मशीन और यह बहुत ज़्यादा है वी ड्यूटी के लिए तो नहीं है लेकिन नॉर्मल क्लोथ वाश करने के लिए एक परफेक्ट मशीन है और देखे इसमें आपको काफी सारे वराइटी के कलर मिल जाता है फाई कलर में अवेलेबल है यह मशीन आप अपनी स्क्रीन के पाद देख स पानी को उस प्रेशर से नहीं घुमा पाएगा जिस प्रेशर से घुमाना चाहिए जिस वज़े से आपका जो कपड़ा है कपडों के अंदर से डस उतनी बूरी तरह से खीच के नहीं निकाल पाएगा यह जैसा निकालना चाहिए और आपका जो कपड़ा है वो ठीक से क्ली नहीं हो पाएगा और गाइस यह 100% शौक प्रूफ है इसे चला के आप पाल्टी में कर अपने हाथ डाल भी देते हो तब भी आपको किसी भी तरह का और गाईस यह मशीन सिर्फ एक डारेक्शन में घुमेगा क्लॉप वाइस और एंटी को लगवाईस नहीं घुमेगा सिर्फ गूप वाइस ही घुमेगा यह मशीन और गाईस यह जो गैजट है यह ट्रैवलिंग परपस के लिए बनाये गया है मतलब कभी कभी हम लोग ऐसे ज चले गए माउंट क्लाइमिंग ऐसे या फिर किसी रिलेटर के घर पे चले गए तो फिर उन लोग को बोलना कि हमारे कपड़े दो काफी जादा और अनकमफर्टेबल फील होता है और गाइस किसी और का वाशिंग मेशिन यूस करना या फिर बहुत ज़्यादा खराब लगता ह है गाइस मतलब एक शरम साहता है इसलिए गाइस यह गैजट बनाया गया है जो की काफी ज्यादा कमफर्ट है यहां वहां लेकर जाने में यह हैवी ड्यूटी तो नहीं है लेकिन गाइस आपका जीन शर्ट और लेडिस का जो भी क्लोथ रहता है उन सब को वाश करने के लि वाला है तो जब आप इस मशीन को खरीदने का प्लान बना है तो मेरी आप से रिक्वेश्ट रहेगी कि आप साइस जरूर देख ले आप छोटे साइस का वाशिंग मशीन मत खरीदे क्यूंकि उसमें उतना पावर नहीं होगा कि कपड़ों को ठीक से वाश कर सके तो गाइस हमारे अगले नंबर प्याता है पोटेवल वाशिंग मशीन और देखे गाइस यह वाशिंग मशीन काफी ज्यादा छोटा है और इसे ऑपरेट करने के लिए आपको सिर्फ फाइव वोल्ट करेंट की ज़रूरत है मतलब आइस आप अपने मूबाइल फोन के चार्जर से भी कि इस मशीन को इजीली ऑपरेट कर सकते हो गाइस तू-3 एमपेर का करेंट चाहिए बस गाइस मचे देखने के लिए आप देख लिए इस गजट को लेकिन मेरी आप से रिक्वेस्ट रहेगी कि आप इस गजट को कते हैं कते हैं ना खरीदे क्योंकि फाइव वोल्ट से चल कपड़ेद हो सके गाइस बस मज़े लेनी के लिए है मज़े ले लिए यह एक गैजट है जो घूमेगा वाटर प्रूफ रहेगा या फिर आप बाल्टी वाल्टी में लेकि ऐसा गोल साइकलोन टाइप का डिजाइन विजाइन कुछ बना सकते हो और बैटके उसको घूरो म प्रूफ है आप होम डेकोरेशन का कुछ बना सकते हो आप अपने घर पे मतलब ऐसा कुछ एक आप ट्रांस्पेरेंट सा बड़ा सा बाल्ट ले सकते हो उसमें नीचे रख दो यह और उसमें आप एलेडी लाइट से कुछ डेकोरेट कर सकते हो उसके बाद आप इसे ऑन कर तो जब यह घूमेंगा तो एक साइकलोन टाइप बनेगा जो बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव लगेगा गाइस लेकिन वाशिंग मशीन तो कभी नहीं गाइस तो चले गाइस अभी आगे बढ़ते हैं हमारे अगले गैजट की तरफ जो है सो गाइस यह है आज का आखरी गैजट बैटरी यूसिबल हैंड इलेक्ट्रिक डिश वाश और गाइस यह कोई वाशिंग मशीन नहीं है लेकिन यह वन आप दा यूसफुल गैजट में से एक है इसलिए मैंने इस लिस्ट में इसको एड़ किया किचन क्लीनिंग के लिए ए और एक चोटा मोटा प्रोडेक्ट आप इससे क्लीन कर सकते हो और यह प्रोडेक्ट अपनी मा को गिफ्ट करने के लिए एक तम बेस्ट गैजट है आपकी मदर को बहुत ज़्यादा चलाएगा और यह एक केर को रिप्रेजेंट करता है गाइस और कस्टमर रिव्यू की बा रहा है गाइस इस गैजट का प्राइस है आज के डेट में एमेजोन पे 900 रुपीज अप्रॉक्स तो गाइस आज का वीडियो में यही खतम करता हूं आपको कौन सा वाशिंग मशीन सबसे ज़्यादा यूनीक और यूसफुल लगा प्लीज कमेंट में ज़रूर बता है और अगर यह वीडियो थोड़ा भी यूसफुल लगे आपको तो प्लीस लाइक करें थैंक यू गाइस